दोस्तों नमस्कार, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड, आज हम पढ़ते हैं कॉम्पिटिटिव साइंस में एक और महत्वपूर्ण सेशन को, और आज जो हम कवर करने वाले हैं that is about periodic table part 2। दोस्तों इससे पहले हम पिछले सेशंस में बहुत सारे साइंस एंड टेक्नोलॉजी और जनरल साइंस और ईवीएस रिलेटेड कुछ टॉपिक्स को कवर किए थे, और यहां पर आज हम Periodic Table का पार्ट 1 जो कंप्लीट किए थे उसी के आगे कंटिन्यूअस में पार्ट 2 को कवर करेंगे, जिसमें कि हम डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक के कुछ महत्वपूर्ण प्रॉपर्टीज और उन रिलेटेड जो है एलिमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे। हमारा यहाँ पर जो ऑब्जेक्टिव रहेगा इस Periodic Table को पढ़ने का, वो सिविल सर्विस एग्जाम या वनडे एग्जाम में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं हम उसी ओरिएंटेशन में पढ़ेंगे। अगर इसे नीट जेई लेवल के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा जाता तो और डिटेल में पढ़ना पड़ता है, बट मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि हम यहाँ पर वनडे एग्जाम या सिविल सर्विस एग्जाम में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसी पैटर्न पर हम पढ़ेंगे। तो कॉम्पिटिटिव साइंस में हम जनरल साइंस, एनवायरनमेंट और टेक्नोलॉजी के सेगमेंट को कवर करते हैं। तो जनरल साइंस के अंतर्गत आज हम केमिस्ट्री के टॉपिक को कवर करेंगे। यहाँ पर आप सभी को पता होगा कि कॉम्पिटिटिव साइंस जो है उसमें हमने डिफरेंट टाइप के सेगमेंट को इन्वॉल्व करने का प्रयास किया है, जिसमें कि आज हम डायरेक्टली कुछ फैक्ट और सीधा Periodic Table की चीजों को पढ़ेंगे। बहुत आसान मेथड से Periodic Table को किस तरह लर्न किया जाए इस पार्ट को हम समझेंगे। पार्ट 1 में हमने समझा था कि पार्ट 1 में हमने समझा था कि किस प्रकार Periodic Table के एस ब्लॉक को, ये हमारा एस ब्लॉक है और इसके अलावा पी ब्लॉक है, इसको लर्न करने का मैंने निमोनिक्स बताया था। और इसमें मैंने आप लोग को एक महत्वपूर्ण बात यह भी बताया था कि आप यहां पर देखते हैं कि इसे इस प्रकार जो वर्टिकल या ऊर्ध्वाधर ये स्तंभ जो देख रहे हैं वर्टिकल कॉलम, इसे कहा जाता है ग्रुप या वर्ग कहा जाता है। और इस प्रकार जो हॉरिजॉन्टल यहां पर जो रो देख रहे हैं इसे हम कहते हैं पीरियड्स या आवर्त कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? पीरियड या फिर आवर्त कहा जाता है। अब हमारे पास Periodic Table में देखते हैं तो 1 2 से लेकर ऐसा करते हुए हम जाते हैं तो 18, मतलब टोटल 18 ग्रुप हैं, 18 वर्ग हैं। सिमिलरली 1 2 3 4 करके ऐसे जाएंगे तो यहां पर टोटल 7 आवर्त हैं। और ये कौन सा 7 पीरियड है और 18 ग्रुप है, ये कौन सा Periodic Table है? तो हेनरी मोस्ले के द्वारा दिया गया मॉडर्न Periodic Table है, मॉडर्न Periodic Table है, ये बात ध्यान रखना। अब यहां पर आज हम बात करेंगे इस डी ब्लॉक एलिमेंट्स को, और डी ब्लॉक एलिमेंट में एक काफी सारे ऐसे प्रॉपर्टीज होते हैं जो आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन महत्वपूर्ण चीजों को यहां पर हम समझने का प्रयास करेंगे। तो जैसे कि यहां 21 से लेकर 30 10 देख रहे हैं, टोटल 10 एलिमेंट देख रहे हैं, फिर 10 के बाद 20 30 40 इस प्रकार हम देखेंगे टोटल कितने ब्लॉक, कितने एलिमेंट हैं, टोटल 40 एलिमेंट हैं।
डी ब्लॉक में कुल तत्वों की संख्या कितना है? 40 है। उसी प्रकार एफ ब्लॉक में देखते क्या है, यहाँ 57 के बाद यहाँ से आगे कंटिन्यू करेंगे तो 71 तक टोटल कितने हैं, इसमें 14 होते हैं। तो नीचे 14 होगा तो 14 14 28 एलिमेंट हैं पी ब्लॉक में। तो हमारा आज का ऑब्जेक्टिव यही डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक होगा। ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने एस और पी को नहीं वॉच किया है एक बार जरूर देखना, बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट बताया था, जैसे कि मैंने आप लोगों को वहां पे कुछ बातें बताई थी। एस ब्लॉक वाले के पहले ग्रुप को क्या कहा जाता है? एल्कली मेटल या क्षारीय धातुएं। सेकेंड ग्रुप को क्या कहा जाता है? एल्कली अर्थ मेटल या क्षारीय मृदा धातुएं। वैसे हम कहते हैं कि 18 ग्रुप को हम जीरो ग्रुप भी कह देते हैं और इसे हम क्या है नोबल गैस भी कह देते हैं क्योंकि सभी के सभी गैस हैं। उसके बाद हम इसको कह देते हैं हैलोजन्स। हैलोजन्स ग्रुप वाला है ये आपका fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. ये क्या हैलोजन्स ग्रुप है क्योंकि ये लवण यानी सॉल्ट निर्माण करते हैं। वैसे हम बात करते हैं ऑक्सीजन फैमिली को, मैंने बताया था ये इसे कहा जाता है, क्या कहा जाता है? चैल्कोजन्स, क्योंकि ये अयस्क निर्माण करते हैं, जैसे हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, बॉक्साइट वगैरह में सब में क्या है? ऑक्सीजन है। F E three O four magnetite है, ऑक्सीजन है। F E two O three क्या है? उसमें भी ऑक्सीजन है, हेमेटाइट है वो। A L two O three इस प्रकार देखते हैं वो क्या है? बॉक्साइट का, तो वहां पर भी ऑक्साइड है। उसी प्रकार कुछ सल्फाइड भी होता है, जैसे C U F E S two, C U F E S two copper pyrite, तो यहाँ पे एस टू मतलब सल्फाइड है। तो कुल मिला के ऑक्सीजन फैमिली को चैल्कोजन्स कहा जाता है। नाइट्रोजन फैमिली क्या करते हैं? ये उर्वरक निर्माण करते हैं, फर्टिलाइजर फॉर्म करते हैं, इसलिए मैंने इसे क्या कहा था? निकोजन्स कहा था, निकोजन्स। उसके अलावा बोरान और कार्बन फैमिली को इन जनरली ऐसे ही याद रखा जाता है। मैंने सभी के निमोनिक्स बता रखा है पिछले सेशंस में, Periodic Table पार्ट 1 में एक बार जरूर वॉच करिए, आपके लिए काफी हेल्पफुल होगा, एग्जाम में काम आएगा। ये जो आप डाउन स्टेयर्स देख रहे हैं कि उतरती हुई सीढ़ी देख रहे हैं, इसको मैंने क्या कहा था? इस सीढ़ी में जो है, जो एलिमेंट्स है boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium और पोलोनियम, ये जो सात देख रहे हैं, 4 3 7, तो मैंने कहा था निमोनिक्स बोले शिव जी ऐसे सब तेरे पुण्य। इस प्रकार सात जो है यहाँ पर ये मेटलॉइड है, जो ना मेटल है ना नॉन मेटल है, दोनों प्रॉपर्टीज इसमें पाए जाते हैं, दोनों गुणधर्म पाए जाते हैं, इसलिए इनको मेटलॉइड या उपधातु कहा जाता है। अब आज हम बात करते हैं टोटल इस डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक को। तो पहले मैं निमोनिक्स बताता हूं और उसके बाद मैं सीधा-सीधा कवर करवाऊंगा इससे रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टीज। ठीक है, पहले डी ब्लॉक को हम कवर करेंगे, तो डायरेक्टली हम डी ब्लॉक में पहुंचते हैं और डी ब्लॉक में आ, जो चीजें हम यहां पर पढ़ेंगे उसको पहले कवर करते हैं।
इसको याद रखने का दो निमोनिक्स है, दोनों निमोनिक्स के बेस पर आप इसे याद रख सकते हैं। जैसे कि यहां पर एक आता है संस्कृत का एक वर्ड आ गया, मान लो संस्कृत का एक वर्ड आ गया, क्या है इसका नाम, इस प्रकार याद रखें, इसे कहेंगे शक्ति वक्र मन फेको फेको नीकू नीकू जन। तो इसका मतलब क्या है, देखो सक तो यहां पे स्कैंडियम, टी आई तो टाइटेनियम, शक्ति, वक्र मतलब वी और क्र मतलब क्रोमियम, वी मतलब वेनेडियम, क्रो मतलब क्र मतलब क्या है क्रोमियम, शक्ति वक्रमन, मन का मतलब यहां पर मैग्नीज, फे मतलब क्या है आयरन, को मतलब क्या है कोबाल्ट, नी मतलब क्या है निकल, कु मतलब यहां कॉपर और जेड एन मतलब जिंक। तो शक्ति वक्रमन फेको निकुजन, इस प्रकार एक बार याद रख लेना, ये बड़ी काम की चीज है क्योंकि ये 21 से लेकर 30 तक मैंने बताया था कि टोटल इतना भी एलिमेंट के नाम अगर आप जानते हैं तो काफी सारा आपका 90% काम हो जाता है। ठीक है, तो ज्यादातर इंपॉर्टेंट चीजें क्या है, एस ब्लॉक, पी ब्लॉक और कुछ 21 से 30 वाले क्या है डी ब्लॉक, इसीलिए इस पॉइंट को याद रख लेना। तो शक्ति वक्रमन फेकोनिकुजन है। दूसरा एक तरीका यह भी है कि यहां पर सस्ती वाली कार में फेको नहीं कॉपर जिंक, <laughs> तो इसमें भी देखना सस्ती तो स्कैंडियम, उसके बाद टी मतलब टाइटेनियम, वाली का मतलब यहां पर वी का मतलब क्या है वेनेडियम, कार का मतलब यहां पे क्रोमियम, म का मतलब मैं का मतलब मैग्नीज, फे मतलब क्या है आयरन, को मतलब कोबाल्ट, नी नहीं मतलब निकल, सीयू मतलब कॉपर और जिंक मतलब जेडन। आपको जो सही लगता है, जो आपके लिए इंटरेस्टिंग है, इजीली लर्न है, उसी को आपको फॉलो कर सकते हैं। तो सस्ती वाली कार में फेंको नहीं कॉपर जिंक। तो यहां पर scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc. अब इसके बारे में एक सबसे महत्वपूर्ण बात समझिए, डी ब्लॉक एलिमेंट की विशेष बात क्या होती है? इनकी सबसे बड़ी विशेष बात होती है, ये लोग क्या करते हैं, एलॉयज फॉर्म करते हैं, यानी कि एलॉयज यानी कि मिश्र धातु बनाते हैं। क्या बनाते हैं? मिश्र धातु। आगे मैं समझाऊंगा कैसे मिश्र धातु बनाएंगे। डी ब्लॉक की एक और खास बात, ये ज्यादातर कैटलिस्ट के तौर पर या उत्प्रेरक के तौर पे कौन यूज किए जाते हैं, यही यूज किए जाते हैं डी ब्लॉक वाले। डी ब्लॉक की और खास बात क्या है, जैसे फटाके का कलर, दिवाली में फटाके जलाते हैं, डिफरेंट टाइप के कलर जो है वहां पे स्कैटर्ड होते हैं, तो अलग-अलग रंगों का मिश्रण जो है, अलग-अलग रंगों की ज्वाला जो वहां पे जलती है, तो ये रंगीन, इनके यौगिक क्या होते हैं, रंगीन या रंग जो है प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, जलाने पर रंगीन ज्वाला प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, यानी कि कलरफुल यहां पर, अ, स्कैटरिंग होगा। ठीक है, और क्या करेंगे, ये लिगेंड फॉर्म करते हैं। लिगेंड यानी कि संकुल, उपसहसंयोजक यौगिक। ठीक है, क्या बनाएंगे, लिगेंड लिगेंड या फिर कहा जाए संकुल बनाने की क्षमता होती है। ठीक है, ये बात समझ में आई। ये खासकर ये तीनों सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अक्सर एग्जाम में यहीं से प्रश्न पूछा जाता है। आपको एक ट्रिक बता रहा हूं, देखो कभी कभार क्या होता है कि गिवन ऑप्शन में कौन कलर फॉर्म करता है, गिवन ऑप्शन में कौन कैटलिस्ट के तौर पे यूज किया जाता है। अगर आपका दिमाग वहां पे स्ट्राइक नहीं कर रहा है, आपको आंसर नहीं पता, तो थोड़ा चेक करना क्या डी ब्लॉक वाले एलिमेंट के ऑप्शंस तो नहीं है। अगर डी ब्लॉक के ऑप्शंस हैं तो आप एक कैलकुलेटेड रिस्क लेके उसे टिक कर सकते हैं, क्योंकि मोस्टली कैटलिस्ट यही यूज किए जाएंगे, मोस्टली यहां पर एलॉयज भी यही बनाएंगे, कलर फॉर्म भी यही करते हैं। एक दो कुछ पी ब्लॉक वाले भी दिख जाएंगे, लेकिन इन जनरली कलर फॉर्म यही करते हैं। ठीक है, ये बात समझ में आई। चलो अब मैं यहां पर पहला ग्रुप तो बता दिया भाई, पहला आपका मतलब यहां पर डी ब्लॉक का पहला आ, कहना चाहिए ग्रुप ना कहे कि पहला पीरियड बता दिया। और यहां पर अब देखते हैं दूसरा। तो यहां पर yttrium, zirconium, niobium, molybdenum, technetium, ruthenium, rhodium, palladium है ना, यहां पर सिल्वर और यहां पर कैडमियम। ये जो देख रहे हैं ना, इसको भी थोड़ा सा आप थोड़ा तकलीफ करके जरूर इसमें याद रख लेना, क्योंकि ये भी कभी कभार आपको पूछा जाएगा, तो इसके लिए याद रखना। ये जनाब मॉर्निंग तक रुका रहा पेड़ के आगे कैंडल जला के। ये जनाब मॉर्निंग तक रुका रहा पेड़ के आगे कैंडल जला के, ठीक है। क्यों कैंडल जला के, व्हाटएवर, उससे मतलब नहीं है हमको। तो यहां पर जला के का कोई मतलब नहीं है और के का कोई मतलब नहीं है। तो ये से क्या आया, इट्रियम, यट्रियम। जेंट से क्या आया, जिरकोनियम, ठीक है। उसके बाद क्या है, यहां पर मॉर्निंग से क्या आ गया भाई, ये जनाब, नाब, नाब से क्या है, नियोबियम, नाब से क्या है, नियोबियम। और यहां पर मॉर्निंग से आ गया मॉलिब्डेनम, मॉलिब्डेनम। उसके बाद टक से क्या आया, टेक्नीशियम, ठीक है, टेक्नीशियम। रत रू से क्या आया, रुबिडियम, सॉरी रुबिडियम। और आर एस से क्या आया, रहा से क्या है, रोडियम, ठीक है। और यहां पर पीडी से क्या आया, पैलेडियम। के का कोई मतलब है नहीं बोला। ए के बाद क्या है, यहां पर देखते हैं कि सिल्वर है ना, अर्जेंटम जिसे हम कहते हैं, और यहां पर ये आया कैडमियम। इतना भी याद रख लेना डी ब्लॉक तो मैं समझता हूं, और बाकी याद ना रखो तो भी चल जाएगा, ठीक है। बाकी मैं आगे भी लर्न करवा दूंगा। ये बात समझना कि ल, ये ये बात समझ में आ रही, ये जनाब मॉर्निंग तक रुका रहा पेड़ के आगे कैंडल जला के।
बातें क्लियर हुई? और उसके पहले मैंने कहा सस्ती वाली कार में फेंको नहीं कॉपर जिंक, या फिर मैंने कहा शक्ति वक्रमण फेको निकुजन। क्या ये पॉइंट सबको क्लियर हुआ? अगर ये क्लियर हुआ तो मैं थोड़ा सा डिफिकल्ट वाली कैटेगरी नीचे जा रही है इसको बताता हूं। मैंने कहा इतना भी ऊपर के दो पीरियड भी याद रखेंगे तो आपके लिए काफी हेल्पफुल है। बाकी आगे जब कुछ और प्रॉपर्टीज होगा उसको भी देखेंगे। अब एक आगे बढ़े इससे पहले एक जरूरी चीज बता देता हूं। ये जो चार चीजें देख रहे हैं ना, जिंक, कैडमियम, मरकरी जिसे हाइड्राजीरम भी कहते हैं, सीएन जिसे कॉपरनीशियम कहते हैं, ठीक है, जिंक, कैडमियम, हाइड्राजीरम यानी मरकरी और कॉपरनीशियम यानी सीएन। ये डी ब्लॉक एलिमेंट तो है लेकिन ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। मैं कहा कि सभी डी ब्लॉक वाले एलिमेंट को क्या कहते हैं? संक्रमण तत्व कहते हैं, संक्रमण तत्व कहते हैं। तो डी ब्लॉक के तत्वों की कुल संख्या कितनी है? डी ब्लॉक के तत्वों की कुल संख्या 40 है, ठीक है, ये बातें क्लियर हुई। लेकिन संक्रमण तत्व में कहेंगे 40 माइनस 4 कर दोगे तो कितना आ जाएगा? 36 आ जाएगा। तो 36 जो एलिमेंट है ये क्या है? आपके डी ब्लॉक एलिमेंट हैं। बाकी जो है 4 जो है जिंक, कैडमियम, मरकरी और कॉपरनीशियम ट्रांजिशन एलिमेंट यानी कि संक्रमण तत्व नहीं है। ये प्रश्न पूछा गया है वनडे एग्जाम्स में, इसलिए याद रखना इस पॉइंट को। चलो आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं हम। अब हमारे पास आया नीचे वाले दो ग्रुप का। तो जैसे यहां पर देखते हैं कि लैंथेनम, यहां पर एक्टिनियम, तो लैंथेनम के बाद देखते हैं यहां पे 57 है, उसके बाद ये क्या आ जाता है? लैंथेनाइट सीरीज आ जाता है। एसी एक्टिनियम के बाद इसमें एक्टिनाइट सीरीज आ जाता है। और यहां पर बात करेंगे लैंथेनम के बाद देख रहे हैं सीधा सीधा हैफनियम आया 72, और यहां 89 के बाद रदरफोर्डियम आया आरएफ 104। इसका मतलब ये है कि 57 के आगे यहां लैंथेनाइट सीरीज है, 89 के इससे आगे एक्टिनाइट सीरीज है जिसे हम एफ ब्लॉक में पढ़ते हैं। लेकिन यहां पर आगे जो पढ़ेंगे हैफनियम और यहां रदरफोर्डियम से आगे है ना, इसे हैफनियम, टेंटेलम और इस प्रकार रदरफोर्डियम से लेकर आगे जब वहां पे इस तरफ देखते हैं तो ये सब बेसिकली क्या है, ये आपके डी ब्लॉक एलिमेंट ही कहलाते हैं, ठीक है। तो चलो अब इसे समझते हैं कौन से वाले यहाँ पीरियड के लिए, यहाँ इस लैंथेनाइट के आगे यहाँ पर हैफनियम वाले पीरियड के लिए। तो ला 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 हफ्ता वरना रे, किसी को डरा रहे हैं, हफ्ता निकालो, तो ला हफ्ता मूवी वगैरह में देखते हैं ना हफ्ता दो बोल के, तो ला हफ्ता वरना रे।
ला हफ्ता वरना रे, धीरे धीरे याद रखना इसे, पहले इसको कवर कर लो। ला हफ्ता वरना रे, तो यहां पर रीनियम तक पहले समझ जाना कि हैफनियम, टेंटेलम, टंगस्टन और रीनियम। तो ला हफ्ता वरना रे यहां तक क्लियर हो गया। यहां पर मैंने कहा कि ये क्या है आपका लैंथेनाइड के आगे स्टार्ट हो जाएगा, तो यहां पर ये यहां से स्टार्ट होगा हैफनियम, उसके बाद वहां पर हफ्ता, तो हफ यहां पर हफ आ गया, ता के बाद यहां पर क्या करेंगे टेंटेलम, उसके बाद क्या वरना मतलब टंगस्टन, रे मतलब यहां पर रीनियम, ठीक है। ला हफ्ता वरना रे। ओ एस दिया है ऑस्मियम, यहां पर बात करते हैं तो ओ एस यहां पर कह रहे हैं ओ एस, उससे इधर पिटाई और होगी, हफ्ता निकाल नहीं तो वो जो डंडा देख रहा है उससे पिटाई होगी कह रहे हैं। तो ला हफ्ता वरना रे, उससे पिटाई होगी, उससे इधर पिटाई और होगी। ला हफ्ता वरना रे पहले सेगमेंट में पूरा किया, नहीं दोगे तो उससे इधर पिटाई और होगी। तो यहां पर इसके बाद इधर का मतलब इरिडियम, इसके बाद पीटी मतलब यहां पर प्लेटिनम जो काफी महंगी धातु है, सबसे महंगी धातुओं में से एक है, ठीक है। उसके बाद यहां पर एयू यानी कि गोल्ड, और यहां पर होगी मतलब हाइड्राजीरम यानी कि मरकरी। तो ला हफ्ता वरना रे, ला हफ्ता वरना रे, उससे इधर पिटाई और होगी, वो जो डंडा देख रहे हो उससे और पिटाई होगी कह रहे हैं, ठीक है। मेरे ख्याल से एक दो बार प्रैक्टिस करोगे तो ये आ जाएगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। फिर आगे मैं कुछ प्रॉपर्टीज बताऊंगा, उसको जरूर याद रखना यहां पर। <clears throat> इसके बाद, इसके बाद यहां पर बात करते हैं, यहां पर एक्टिनियम के आगे देख रहे हैं रदरफोर्डियम, यहां पर 104 से स्टार्ट हो रहा है। एक्टिनियम के आगे तो एक्टिनाइड स्टार्ट होता, लेकिन यहां पर हम कह रहे हैं रदरफोर्डियम से थोड़ा समझना है। तो रदरफोर्डियम, तो आर डी शर्मा एक बुक है मैथ्स की, अगर आप सॉल्व किए हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम, रीजनिंग, मैथ्स वगैरह, मैथ्स की बुक है वो, मैथ्स के लिए बहुत फेमस बुक है आर डी शर्मा, ठीक है। तो खासकर लाइक बैंकिंग या फिर कैट वगैरह की तैयारी के लिए उसे उससे पढ़ा जाता है, एसएससी वगैरह किताब में भी पढ़ा जाता है। तो यहां पर समझना आर डी शर्मा बुक है, क्या कहा, आर डी शर्मा बुक है, क्लियर हुआ। तो रदरफोर्डियम यहां पर, फिर डेबनियम, फिर यहां पर सीऑर्गियम, बोहरियम, हैस्मियम, इस प्रकार आ रहा है। तो यहां पर रदरफोर्डियम है ना, आर डी शर्मा बुक है। तो आर डी शर्मा बुक है, तो यहां के लिए आर एफ, यहां के लिए हमने लिख दिया आर एफ।
आर एफ, उसके बाद क्या है यहां पर डी के लिए क्या है, यहां पर हमने लिख दिया डीबी। उसके बाद यहां पर एस जी शर्मा के लिए यहां पर क्या आ गया, एस जी, एस जी शर्मा। फिर बुक के लिए हमने बी एच लिख दिया, उसके बाद हैश के लिए एच एस लिख दिया। इस प्रकार ये आप देखते हैं। नाउ यहां पर मैथ्स आर डी शर्मा बुक है मैथ्स की, आर डी शर्मा बुक है मैथ्स की, तो यहां पर मैथ्स की का मतलब मैथ्स के लिए एम टी, एम टी हमने यहां पर लिख दिया। नाउ यहां पर, यहां पर डी आर सी का मतलब क्या है कि बाकी डेटा सफिशिएंसी आरसी तुम कर लेना। अरे ये चीज अगर आपको समझ नहीं आया है तो मैं बता देता हूं, पहले इस सेगमेंट को कंप्लीट करिए। आर डी शर्मा बुक है मैथ्स की, ठीक है, और फिर कंपटीशन तैयारी करोगे तो आपको रीजनिंग में डेटा सफिशिएंसी भी क्वेश्चन आता है, तो भाई आर डी शर्मा से तुम मैथ्स कर लेना, तो आर डी शर्मा बुक है मैथ्स की, और बाकी कहा मैंने कि डेटा सफिशिएंसी आरसी आप दूसरे बुक से कर लेना, तो डेटा सफिशिएंसी और आरसी क्या कर लेना, दूसरे बुक से कर लेना। तो यहां पर एमटी, उसके बाद डेटा सफिशिएंसी का डीएस, ठीक है, उसके बाद आरजी है ना, आर और सी, फिर सीएन मतलब कॉपरनीशियम। इस प्रकार ये याद रखना, थोड़ा डिफिकल्ट जरूर लग रहा होगा ये सेगमेंट, लेकिन आरडी शर्मा बुक है मैथ्स की, डेटा सफिशिएंसी है ना, डेटा सफिशिएंसी आरसी दूसरे बुक से तुम पढ़ लेना, इस प्रकार आप कह रहे हैं। एक बार प्रैक्टिस करेंगे डेफिनेटली आएगा। अब मैं यहां पर बात करता हूं कुछ महत्वपूर्ण प्रॉपर्टीज की, तो थोड़ा समझना है। मान लो एस ब्लॉक इंडिया है, पी ब्लॉक पाकिस्तान है, थोड़ा समझो, एस ब्लॉक इंडिया है, पी ब्लॉक पाकिस्तान है। क्यों कह रहा हूं, इसका जो प्रॉपर्टी होगा पी ब्लॉक का प्रॉपर्टीज पूरा अलग होगा। ये ईस्ट है तो वो वेस्ट है, ये इंडिया है तो वो पाकिस्तान है। तो ये बीच वाला डी ब्लॉक क्या है भाई, डी ब्लॉक क्या है, थोड़ा सा इंडिया है, थोड़ा सा पाकिस्तान है। कहने का मतलब ये है, हमने बचपन से पढ़ रखा है, क्लास सिक्स सेवन से इसे पढ़ते आ रहे हैं कि एस ब्लॉक वाले क्या बनाते हैं, एल्कली मेटल्स बनाते हैं, एल्कली ऑक्साइड बनाते हैं, क्षारीय ऑक्साइड बनाते हैं। तो पी ब्लॉक वाला उसका जस्ट अपोजिट क्या होगा, एसिडिक बनाएगा। ये बेसिक या एल्कली बनाएगा तो ये एसिडिक बनाएगा, उसका जस्ट अपोजिट। ये क्षारीय बनाया तो ये अम्लीय बनाएगा, ठीक है, ये बात समझ में आई। ये बेसिक बनाएगा तो ये एसिडिक बनाएगा, तो ये डी ब्लॉक वाले क्या बनाएंगे, एसिडिक प्लस बेसिक दोनों बनाएंगे भाई, समझ में आया। अगर ये कहेंगे ये आयोनाइज होता है, आयनी, आयनिक यौगिक बनाता है, तो ये क्या करेगा, ये बनाएगा आपका कोवैलेंट बॉन्ड बनाएगा। ये आयनिक बॉन्ड बनाएगा, आयनिक बॉन्ड बनाएगा, तो ये क्या बनाएगा, कोवैलेंट बॉन्ड बनाएगा, यानी कि सहसंयोजक, आयनिक सहसंयोजक। तो ये दोनों क्या करेगा, आयनिक भी बनाएगा और कोवैलेंट दोनों बनाएगा। मतलब मैंने कहा ये इंडिया है, ये पाकिस्तान है, तो ये दोनों थोड़ा थोड़ा हिस्सा लिया हुआ है, कवर किया हुआ है।
ठीक है। और इसके अलावा मैंने कुछ और प्रॉपर्टीज आप लोगों को बता ही दिया था कि अगर हम Periodic Table देखते हैं तो 118 तत्वों को जगह दी गई है इसमें कि पूरे के पूरे एस ब्लॉक वाले मेटल हैं हाइड्रोजन को छोड़ के। पी ब्लॉक एकमात्र ऐसा ब्लॉक है जहाँ मेटल, नॉन मेटल, मेटलॉइड तीनों मिलते हैं, धातु, उपधातु, अधातु तीनों मिलते हैं। और मैंने यहाँ पर आप लोगों को यह भी बताया था भाई कि जब हम डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक देखते हैं तो सबके सब क्या है, मेटल ही है, तो कहीं कोई कंफ्यूजन वाली बात ही नहीं है। लेकिन इसमें मैंने थोड़ी देर पहले मैंने बताया था इनमें एलॉयज फॉर्मेशन की क्षमता होती है, मिश्र धातु निर्माण की क्षमता होती है। ये कैटलिस्ट के तौर पे यूज किए जाते हैं, कैटलिस्ट के तौर पे यूज किए जाते हैं। जैसे अमोनिया बनाने की हैबर विधि, उसमें टाइटेनियम के ऑक्साइड यूज किए जा सकते हैं। ठीक है, यहां पर ये बात ध्यान रखना। वैसे हम बात करते हैं ये रंगीन यौगिक बनाते हैं, रंगीन यौगिक बनाते हैं। ये एलॉयस वाला मैं अभी एग्जांपल प्रूफ करके बता रहा हूं। देखो हम पढ़ते हैं ना ब्रॉन्ज और ब्रास पढ़ते हैं ना, ब्रॉन्ज यानी कि कांसा, ब्रॉन्ज यानी कि कांसा और ब्रास यानी कि क्या कहेंगे, पीतल। अब दोनों क्या है, एलॉयस है यानी मिश्र धातु है कि नहीं। दोनों में क्या होता है, कॉपर का कॉपर क्या है, कॉमन होता है। ब्रॉन्ज में Z का अपोजिट क्या है, टिन, और यहां पर S का अपोजिट यहां पर क्या है, जिंक। आप थोड़ा चेक करो भाई कि कॉपर, टिन और जिंक तीनों के तीनों डी ब्लॉक है कि नहीं। यहां पर बात कर रहे हैं कॉपर भी है, जिंक भी है, और यहां पर क्या हो जाएगा आपका टिन भी यूज किया जाता है कि, आ, लाइक पर्टिकुलरली क्या है इस प्रकार बनाने में। हालांकि यहां पर टिन जो है यहां पर मेंशन करते हुए हम नहीं देख पा रहे हैं, लेकिन आप लोग को बता रहा हूं मोस्टली जो एलॉयज बनाते हैं वो सब डी ब्लॉक ही बनाते हैं। कुछ एलिमेंट एस, कुछ पी ब्लॉक से भले हो सकते हैं, लेकिन जैसे कि हम भले पी ब्लॉक में जैसे कि हम, आ, लाइक, टिन को हम ले रहे हैं, लेकिन इन जनरली मेजर कंट्रीब्यूशन इनका ही होता है। ठीक है, जैसे एक और देख लो, स्टेनलेस स्टील जानते हैं आप लोग। स्टेनलेस स्टील की बात जब हम करते हैं तो किससे किससे मिलके बनता है। देखो आयरन प्लस कॉपर होता तो स्टील बनता, उसमें हम क्या डालते हैं, निकिल प्लस क्रोमियम मिला देते हैं। तो देखो आयरन कहां पर है, ये आयरन, निकल क्या है यहां पर निकल, फिर देखते हैं क्रोमियम, यहां पर क्रोमियम। अब कार्बन तो क्या है, नॉन मेटल है, अधातु है, इसे जानबूझ के उसमें इंप्योरिटी थोड़ा सा छोड़ते हैं, क्योंकि 100% लोहा को आप बैंड कर सकते हैं, मोड़ सकते हैं, वो मतलब काम के लायक नहीं होता। जैसे 24 कैरेट के सोना को ज्वेलरी में यूज नहीं किया जाता, 22 कैरेट का यूज किया जाता है, 20 या 18 कैरेट का यूज किया जा सकता है। तो उसी प्रकार हम कह रहे हैं कि 100% लोहा में थोड़ी इंप्योरिटी छोड़ते हैं, अलग-अलग इंप्योरिटी छोड़ने पर अलग-अलग लोहा का बनता है।
जैसे कि ढलवा लोहा, पिटवा लोहा, ठीक है, स्टील, स्टेनलेस स्टील टाइप का। तो उसी प्रकार यहाँ पर हम कह रहे हैं कि कार्बन तो क्या है, यहाँ पर नॉन मेटल है, लेकिन हम कह रहे हैं कि मोस्टली जो डी ब्लॉक एलिमेंट होते हैं वो एलॉयस बनाते हैं। आपको मैंने प्रूव करके बता दिया। ये बात है सबको समझ में आई? अगर ये समझ में आ गया है तो मैं आप लोग को अब एफ ब्लॉक की ओर ले चलता हूं। एफ ब्लॉक में थोड़ा दो बड़ी बड़ी बातें याद रखना है। देखो मैंने कहा था वहां पर लैंथेनाइट जो है एल ए और यहां पर एक्टिनाइट एक्टिनियम। तो यहां से आगे जो कंटिन्यू होता है 57 था तो 58, 59 करते हुए वहां पर हम जा रहे हैं 71 तक। उसी प्रकार 89 से करते करते 103 तक जा रहे हैं हम, ठीक है। अब यहां पर इसकी खास बात देखो, लैंथेनाइट को और एक्टिनाइट को विशेष नाम से जाना जाता है, विशेष नाम से जाना जाता है। वो क्या है? इनको कहा जाता है दुर्लभ मृदा धातुएं, दुर्लभ मृदा धातुएं कहा जाता है, या फिर कहा जाता है रेयर अर्थ मेटल कहा जाता है, रेयर अर्थ मेटल कहा जाता है किसे? लैंथेनाइट को। एक्टिनाइट को क्या कहा जाता है? Radio active, radio active metals कहा जाता है, रेडियो एक्टिव तत्व कहा जाता है, ठीक है। ये बातें ध्यान रखना। अच्छा, अब हम कई बार क्या कर देते हैं, देखो इस लैंथेनाइट एक्टिनाइट दोनों को भी कई बार हम रेयर अर्थ मेटल कह देते हैं, कारण दोनों ही काफी मुश्किल से मिलता है। जैसे एग्जांपल देखिए, यहां जो यूरेनियम देख रहे हैं ना, ये यूरेनियम क्या है एक्चुअल में देखा जाए तो दुनिया के कुल भंडार का भारत में केवल 1% मिलता है। अगर यहां पर कह रहे हैं थोरियम, दुनिया के कुल भंडार का केवल 25% इंडिया में मिलता है। तो भले यहां पर हम ये 25% एबंडेंट है, यहां पे मौजूदगी है, लेकिन कुल मिला के जो ये जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, अगर कई बार कुछ सोर्सेस में क्या है, दोनों को हम रेयर अर्थ मेटल कह देते हैं। अगर नहीं दिया हो तो स्पेसिफिक तरीके से लैंथेनाइट को रेयर अर्थ मेटल कहा जाएगा और एक्टिनाइट को क्या कहा जाएगा, रेडियो एक्टिव मटेरियल कहा जाएगा। रेडियो एक्टिव मटेरियल की खास बात अभी स्लाइड में मैं आगे बताऊंगा क्यों सबसे महंगा है रेडियो एक्टिव एलिमेंट। चलो अब इस निमोनिक्स को थोड़ा समझते हैं। एक्टिनाइट सबसे आसान ट्रिक है, ऊपर वाला थोड़ा सा आपके लिए मुश्किल है, मैं इसे बताता हूं इस प्रकार। देखिए यहां पर ला लैंथेनम मतलब लैंथेनाइट मतलब ला तो आपको क्लियर हो गया। यहां से समझते हैं, CE cerium, Selina, Preeti and Pammi सभी क्या है, यूरोप गए। ऐसे सेगमेंट में याद रखना, सेलिना, प्रीति एंड पम्मी सभी यूरोप गए, ठीक है। अब इसे पहले पूरा करिए, से से के बाद यहाँ पे सेलिना यहाँ पे आ गया, प्रीति मतलब प्रोमीथियम, है ना, यहाँ पर एंड करके, तो एंड करके क्या हो गया आपका एनडी, यहाँ पर पीमी क्या है प्रोमीथियम, ठीक है, नियोडाइमियम होता है एनडी का मतलब, है ना। यहाँ पर डिफिकल्ट नेम याद भी ना रखें तो भी चलेगा, बस आपको पहचानना है इससे रिलेटेड प्रश्न किस प्रकार आएंगे। पीएम मतलब पम्मी, उसके बाद एसएम मतलब सभी, है ना, यहां पर कहते हैं यूरोपियम, यहां पर यूरोप, ठीक है, तो यहां पर यूरोप, जीडी मतलब गए, सेलिना, प्रीति एंड पम्मी सभी यूरोप गए। तब यहां पर कह देते हैं तब, तब डायरिया हो गया, तब डायरिया हो गया, तो गया का कोई मतलब नहीं है। और अरे तुम ये भी लूटोगे, उसके बाद यहां तक पूरा हो गया भाई। तो उसके बाद एक डिफरेंट सेंटेंस आ गया कि सेलिना, प्रीति एंड पम्मी सभी यूरोप गए तब डायरिया हो गया। एक बार प्रैक्टिस करना आ जाएगा ये। और अरे तुम ये भी लूटोगे, अरे तुम ये भी लूटोगे, ठीक है, अरे तुम ये भी लूटोगे, इस प्रकार क्या है इसका क्या है निमोनिक्स बन गया। अच्छा, अगर हम यहां पर बात करते हैं, ये सब नाम ऐसा लग रहा होगा कभी सुने ही नहीं है, पहली बार सुन रहे हैं, किसी के तो नाम भी पूरा मालूम नहीं हो रहा होगा, डिफिकल्ट टाइप का दिख रहा होगा। क्यों भी दिख रहा होगा? क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत मुश्किल में मिलते हैं इस पृथ्वी में, इसीलिए तो इनको रेयर अर्थ मेटल कहा जाता है, दुर्लभ मृदा धातुएं कहा जाता है। क्लियर हुआ? नाउ यहां पर बात करते हैं इसमें रेडियो एक्टिव एलिमेंट के बारे में। तो यहां पर थोड़े, यहां पर एक्टिनियम के बाद देखते हैं, थोड़े पहलवान उनसे निपटेंगे, पहला सेगमेंट हो गया। थोड़े पहलवान उनसे निपटेंगे, थोरियम, पैलेडियम, यूरेनियम और नियोपियम। तो यहां पर कहते हैं थोड़े पहलवान उनसे निपटेंगे, पके आम कम बिकेंगे, पके आम कम बिकेंगे। तो यहां प्लूटोनिया, अमरसियम है ना, यहां पर सीएम और बीके। तो यहां पे देख रहे हैं पके आम, पके आम कम बिकेंगे। उसके बाद कैफे में ऐसे फरमाओ मैडम नाश्ता लाओ, कैफे में ऐसे, कैफे में का कोई मतलब है नहीं, तो कैफे में ऐसे फरमाओ मैडम नाश्ता लाओ या मैडम नंबर लाओ, इस प्रकार हम कह सकते हैं। ठीक है, कैफे में ऐसे फरमाओ मैडम नंबर लाओ या मैडम नाश्ता लाओ, इस प्रकार कह सकते हैं। तो थोड़े पहलवान उनसे निपटेंगे, पके आम कम बिकेंगे। थोड़े पहलवान उनसे निपटेंगे, पके आम कम बिकेंगे। कैफे में ऐसे फरमाओ मैडम नंबर लाओ, इस प्रकार हम कह सकते हैं। इस प्रकार यहां पर क्या है, एफ ब्लॉक भी, एफ ब्लॉक का ये चौदह चौदह अट्ठाईस है। इस प्रकार निमोनिक्स के बेस पे आप याद रख सकते हैं। I hope ये बातें क्लियर हुई।
चलो अब यहां पर समझते हैं ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट होता क्या है। रेडियो एक्टिव एलिमेंट के बारे में आप लोग को बता दूं कि जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट हैं उनको हम देखते क्या हैं कि वो रेडिएशन निकालते हैं, इससे रेडिएशन निकालते हैं। एक्चुअल में इस रेडियो एक्टिविटी की डिस्कवरी किसने किया था? तो हेनरी बेकरल साहब ने किया था। किसने किया था? हेनरी बेकरल ने कहा था, किया था। पत्थर का टुकड़ा पड़ा हुआ है, कुछ रेडिएशन निकल रहा है, तो उन्होंने उसको क्या कहा? बेकरल किरणें कह दिया। क्या कहा? बेकरल रेस कह दिया, बेकरल किरणें कह दिया। और then after क्या हुआ कि यहां पर इसमें देखा मैडम क्यूरी ने, इन्हीं की स्टूडेंट थी मैडम क्यूरी, देखते हैं भाई एक में तो पॉजिटिव चार्ज है, एक में नेगेटिव चार्ज है, एक में न्यूट्रल चार्जेस है, मतलब तीनों अलग-अलग क्या है, रेडिएशन है, एमिट है, एमिट हो रहे हैं, तीनों अलग-अलग प्रकार की विकिरण है। इसको उन्होंने अल्फा रेस कह दिया, अल्फा रेस कह दिया, इसको उन्होंने बीटा रेस कह दिया, और इसको उन्होंने क्या कह दिया, गामा रेस कह दिया। और तीनों का अलग-अलग यूसेज है, आपको पता ही है, ठीक है। अच्छा एक पॉइंट और कि ये जो रेडियो एक्टिव मटेरियल है, सबसे बेस्ट रेडियो एक्टिव मटेरियल क्या है अगर आपको कहा जाए तो सबसे बेस्ट रेडियो एक्टिव मटेरियल, तो यहां पर रेडियो एक्टिव मेटल्स की बात करें जो न्यूक्लियर बॉम्ब या न्यूक्लियर रिएक्टर में यूज किया जाता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है आज के सेशन का, इसे यहां पर लिखिएगा, बहुत काम की चीज है। क्या क्या है देखिए, यहां पर सबसे पहले यहां पर लिखेंगे यूरेनियम 235 सबसे बेस्ट मटेरियल है, सबसे बेस्ट रेडियो एक्टिव मटेरियल है। दूसरा क्या है, दूसरा है हमारे पास देखते हैं, ये है प्लूटोनियम 239, ठीक है, इसे कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है, बेस्ट मटेरियल। तीसरा नंबर में आता है यूरेनियम 238, चौथे नंबर में आता है यूरेनियम 233 और पांचवें नंबर में आता है यूरे-, थो-, अ, थोरियम 232। ये सीक्वेंस को याद रखना बहुत काम की चीज है आपके एग्जाम के लिए, यहां से प्रश्न कई बार पूछे जाएंगे। तो यूरेनियम 235 और यूरेनियम 238 एक्चुअल में नेचर में क्या मिलते हैं, यहां पर कॉम्प्लेक्स फॉर्म में मिलते हैं। और समस्या क्या है, समस्या ये है, एक तो रेडियो एक्टिव एलिमेंट ऐसे भी मुश्किल से मिलते हैं, मिल भी गए तो इसमें देखते हैं सबसे बेस्ट यूरेनियम 235 है, लेकिन इसमें ये कॉम्प्लेक्स यानी संयुक्त अवस्था में मिलता है, और यहां पर कह देते हैं केवल 0.7% मिलेगा, बाकी 99.3% क्या मिलता है आपका यूरेनियम 238 है, जो तीसरी कैटेगरी का फ्यूल है। बातें समझ में आई? तो ये बातें आप लोगों को ध्यान रखना। इसीलिए डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा ने थोरियम बेस्ड टेक्नोलॉजी भारत में ईजाद कर लिया था और उसे इसी को ही लेकर भारत में trilateral nuclear energy programme launch किए थे। बट उनकी रहस्यमयी तरीके से 1966 में एक विमान दुर्घटना में मौत हो गई थी। अगर डॉक्टर भाभा होते तो आज हम बहुत बड़े सुपर पावर होते, क्योंकि जिस न्यूक्लियर बॉम्ब को हमने 1998 में बनाया वो कहाँ 1960 के डिकेड में हमको प्राप्त हो जाता। ठीक है, ये बात ध्यान रखना। अच्छा, अब इस एफ ब्लॉक के बारे में कुछ प्रॉपर्टी बताना तो बच ही गया है। देखो, इन सभी को कहा जाता है हैवी मेटल्स, भारी धातुएं कहा जाता है। इनके मेल्टिंग पॉइंट काफी ज्यादा होते हैं, बहुत सबसे ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट यानी गलनांक इनका होगा आपके एफ ब्लॉक का होगा। एफ ब्लॉक में मैंने फिर लैंथेनाइड को रेयर अर्थ मेटल कहा और एक्टिनाइड को रेडियो एक्टिव मटेरियल कहा। तो इस प्रकार आप इस एफ ब्लॉक की कुछ खास बातों को याद रख सकते हैं भाई, है ना। अगर हमको कहा जाए कि ऐसा पहला रेडियो एक्टिव एलिमेंट कौन सा है जिसे बनाया गया था, तो उसका नाम है रेडियम। रेडियम क्या है? आर्टिफिशियली रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, कृत्रिम रूप से बनाया गया रेडियो एक्टिव तत्व है, जिसे मैडम क्यूरी ने बताया था, जिन्होंने अल्फा बीटा गामा रेज का नॉमेनक्लेचर भी किया था। क्लियर हो गया? चलो अब आज के सेशन में कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट मैं बताता हूं। आज के सेशन का सबसे महत्वपूर्ण फैक्ट में से क्या है, तो हमको चार चीजें यहां पर समझनी है फैक्ट्स। मैं ऐसे फैक्ट हमेशा बताने का प्रयास करूंगा जो एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखो यहां पर पहला फैक्ट, अगर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड आपको पूछा जाए, दूसरा कैल्शियम ऑक्साइड हो, ठीक है, तीसरा, चौथा, इस प्रकार चारों को देखेंगे तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को क्या कहा जाता है? बुझा हुआ चूना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बुझा हुआ चूना कहा जाता है, बुझा हुआ चूना, या फिर इसे इंग्लिश में कहेंगे हाइड्रेटेड, हाइड्रेटेड लाइम कहा जाता है। ठीक है, कैल्शियम ऑक्साइड को कहा जाता है बिना बुझा हुआ चूना, बिना बुझा हुआ चूना कहा जाता है। ठीक है, और इसे कहेंगे क्विक लाइम, क्विक लाइम कहा जाता है। ठीक है, ये बातें समझ में आई। उसके बाद हमारे पास मान लो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड मान लो आया, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को क्या कहा जाता है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहा जाता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहा जाता है। ठीक है, और इसके अलावा हम कहते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस किसे कहते हैं, पीओपी किसे कहते हैं, जो फॉल सीलिंग में ऊपर जो है पीओपी बनता है ना, पीओपी से क्या है, सीलिंग में फॉल सीलिंग करते हैं। उसके अलावा किसी की हड्डी टूट गई, उस जॉइंट को हम क्या करते हैं, जोड़ने में यूज करते हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं लाइक जैसे गणेश मूर्ति, गणेश जी की मूर्ति या फिर दुर्गा माता की मूर्ति या डिफरेंट टाइप की जो मूर्तियां बनाते हैं उसमें भी पीओपी यूज किया जाता है। तो यहाँ पर प्लास्टर ऑफ पेरिस किसे कहते हैं, तो सी ए एस ओ फोर और इंटू हाफ एच टू ओ को हम कहते हैं। यहाँ पर हाइड्रेटेड कैल्शियम सल्फेट को कहते हैं plaster of Paris, plaster of Paris कहा जाता है। ये बात है ध्यान रखना, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपके एग्जाम के लिए कभी भी पूछे जा सकते हैं। नाउ अब कहीं पर भी किसी भी प्रकार का और डाउट होगा, आपको लगता है कि कोई ऐसा टॉपिक आप चाहते हैं पढ़ना जिसको आपको डिफिकल्ट लगता है, तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में हमें भेज सकते हैं। आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में कुछ और महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। Thank you so much, have a nice day.